Kargil दिवस पर पीएम ने शहीदों को याद किया और बिना नाम लिए Pakistan पर बोला हमला। करगिल पर विजय दिवस की इक्कीसवीं वर्षगांठ पर देश भर में शहीदों ने शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए कार्यक्रम हो रहे हैं। Kargil Vijay Diwas पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और तीनों सेना प्रमुखों ने नेशनल वॉर मेमोरियल पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, दुश्मन ने हमला किया तो देंगे कारगिल जैसा मुंह तोड़ जवाब। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने ऑपरेशन विजय की इक्कीसवीं वर्षगांठ पर शहीदों को नमन किया। Kargil Vijay Diwas पर सेना ने एक वीडियो जारी कर शहीदों को याद किया। Kargil Vijay Diwas पर राहुल गांधी ने शहीदों को याद किया। Kargil Vijay Diwas पर कर्नाटक के सीएम बी एस येदियुरप्पा ने शहीदों को दी श्रद्धांजलि। यूपी के प्रयागराज में Kargil Vijay Diwas के मौके पर संगम किनारे रेत से कारगिल युद्ध की झांकी तैयार की गई। पीएम मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में युवाओं से कुछ नया सीखने का संकल्प लेने की अपील की। पीएम मोदी ने देशवासियों से सावधान रहने की अपील करते हुए कोरोना को पहले जितना ही घातक बताया। शिवसेना के मुखपत्र सामना में सीएम उद्धव विपक्ष को चुनौती देते हुए बोले, जिसे महाराष्ट्र सरकार गिरानी हो वो आज ही गिराए, राज्य सरकार की स्टीयरिंग मेरे हाथ में। देश में कोरोना मामले तेरह लाख पिचासी हजार से ज्यादा हो चुके हैं। देश में चौबीस घंटे में कोरोना के अड़तालीस हजार छह सौ इकसठ मरीज आए सामने। महाराष्ट्र और आंध्र के कोरोना आंकड़े मिला दें तो यूरोप से भी ज्यादा होते हैं। राजस्थान की सियासी उठापटक के बीच कांग्रेस सभी राज्यों में राजभवन का घेराव करेगी। राजस्थान के घटनाक्रम पर कांग्रेस ने स्पीक अप फॉर डेमोक्रेसी अभियान शुरू किया। राजस्थान में पायलट समर्थक वेद प्रकाश सोलंकी ने सीएम गहलोत पर धनबल के जरिए विधायकों पर दबाव बनाने का आरोप लगाया। राजस्थान में मुख्यमंत्री आवास पर हुई कैबिनेट की बैठक में कैबिनेट ने विधानसभा सत्र बुलाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। कैबिनेट से मंजूरी के बाद विधानसभा सत्र बुलाने के प्रस्ताव को राज्यपाल के पास भेजा जाएगा। राजस्थान में सियासी घमासान के बीच सतीश पुनिया की अगुवाई में बीजेपी नेताओं का प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल से मिला। राजस्थान बीजेपी अध्यक्ष सतीश पुनिया ने राज्यपाल के विरोध को संवैधानिक पद की गरिमा के खिलाफ बताया। जम्मू कश्मीर के शोपियां में आतंकियों ने सी आर पी एफ जवानों पर फायरिंग की। यू एन की रिपोर्ट के मुताबिक केरल कर्नाटक में मौजूद I S I S के कई आतंकी बड़े हमले को अंजाम दे सकते हैं। रक्षा सौदे में भ्रष्टाचार के बीस साल पुराने मामले में समता पार्टी की पूर्व अध्यक्ष जया जेटली समेत तीन आरोपियों को अदालत ने दोषी करार दिया। केंद्र सरकार राज्यों को कोरोना रोकने के लिए दिल्ली मॉडल से सीख लेने को कह सकती है। दिल्ली में डीजल पंद्रह पैसे महंगा होने के बाद कीमत रिकॉर्ड बयासी रुपए प्रति लीटर पर जा पहुंची। राजस्थान के जोधपुर में पानी की पाइपलाइन फटने के बाद पानी सड़क पर बहने लगा।
गाजियाबाद पुलिस ने सेक्स रैकेट चला रही एक महिला समेत पंद्रह लोगों को गिरफ्तार किया। दिल्ली के रजोकरी फ्लाईओवर पर तैनात एक ए सी पी की गाड़ी से टक्कर के बाद मौत हो गई। गाड़ी की टक्कर से ए सी पी की मौत के बाद फोरेंसिक टीम हादसे की जगह पर जांच के लिए पहुंची। अफगानिस्तान में अगवा होने वाले सिख समुदाय के नेता निदान सिंह सचदेवा विशेष विमान से भारत लौटेंगे। सेना और कश्मीर पर विवादित ट्वीट करने के आरोप में दिल्ली पुलिस ने जे एन यू के एक छात्र के खिलाफ एफ आई आर दर्ज कर ली। दिल्ली में सिविल डिफेंस के वॉलंटियर की कोरोना से मौत के बाद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पीड़ित परिवार को एक करोड़ रुपए की सहायता राशि दी। पुणे में राज्य के गृहमंत्री अनिल देशमुख ने लाठी चलाने की कला में माहिर पिचासी साल की वॉरियर आजी से की मुलाकात। कोरोना केस बढ़ने पर वाराणसी प्रशासन ने हफ्ते में तीन दिन लॉकडाउन लगाने का फैसला लिया। भोपाल में दस दिन के लॉकडाउन के पहले दिन नियम तोड़ने पर उनासी लोग गिरफ्तार, वहां छठी बार लॉकडाउन लगा है। मध्य प्रदेश के सी एम शिवराज सिंह चौहान की पत्नी और दोनों बच्चों की पहली कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई। खबर है दस दिन में पांच सौ से ज्यादा लोग सी एम शिवराज सिंह चौहान के संपर्क में आए। शिवराज सिंह चौहान कोरोना पॉजिटिव हैं। कोरोना का इलाज करवा रहे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अस्पताल में पीएम मोदी का मन की बात कार्यक्रम सुना। बाढ़ से बेहाल बिहार के दस जिलों के दस लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हो गए। बिहार में वायुसेना ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव का काम शुरू किया। बिहार में कोरोना से सरकारी कर्मचारी की मौत पर उसके परिवार को रिटायरमेंट की सीमा तक पेंशन दी जाएगी। बिहार में कोरोना काल के वक्त ड्यूटी से गायब रहने वाले आठ डॉक्टरों को बर्खास्त कर दिया गया। बिहार के सहरसा में कोरोना होने के शक में अंतिम संस्कार से रोकने पर परिवार ने शव को नदी में बहा दिया। बिहार के गोपालगंज में बांध टूटने की वजह से सीवान में कई गांव डूब गए। बिहार के गोपालगंज में एन डी आर एफ ने बत्तीस लोगों का रेस्क्यू किया। उत्तराखंड के नैनीताल समेत कई जिलों में भारी बारिश की चेतावनी के साथ ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। उत्तर प्रदेश में कानपुर के एस एस पी समेत पंद्रह I P S अफसरों के तबादले कर दिए गए। यू पी में बीस अगस्त के बाद से शॉपिंग मॉल में शराब बेची जा सकेगी। उत्तराखंड के रामनगर में कोसी नदी के तेज बहाव के बीच फंसे दो लोगों को पुलिस और दमकल विभाग की टीम ने सुरक्षित बाहर निकाला। सेरो सर्वे से पता लगा कि दिल्ली में एक चौथाई आबादी में कोरोना से लड़ने के लिए इम्यूनिटी डेवलप हुई। यू पी में कोरोना के दो हज़ार नौ सौ चौरासी नए मरीज सामने आने के बाद कोरोना पॉजिटिव मामले तिरसठ हजार आठ सौ के पार पहुंचे। बिहार में कोरोना के दो हज़ार आठ सौ तीन नए मामले सामने आने के बाद पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा छत्तीस हजार के पार पहुंचा। यू पी के मुजफ्फरनगर में ए के सैंतालीस के साथ तस्वीर वायरल होने के बाद पुलिस ने लड़के को गिरफ्तार कर लिया। यू पी के आगरा में पुलिस ने सेक्स रैकेट का पर्दाफाश करते हुए तीन लड़कियों समेत बारह लोगों को गिरफ्तार किया। मेरठ में हत्या के बाद हुए हंगामे को शांत करने के लिए पुलिस के लाठीचार्ज का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। कोरोना मरीजों के इलाज के लिए हरियाणा के रोहतक में प्लाज्मा बैंक शुरू कर दिया गया।
महाराष्ट्र में चौबीस घंटे में दो सौ इक्यावन पुलिस वाले कोरोना पॉजिटिव हो गए। केरल के कोझिकोड में बड़े ऑडिटोरियम को कोविड अस्पताल में बदला गया। आंध्र प्रदेश के किसान का बेटियों से हल चलवाने का वीडियो सामने आया। बेंगलुरु में तीन हजार तीन सौ अड़तीस कोरोना के लापता हुए कोरोना मरीजों की पुलिस तलाश कर रही है। बीजेपी महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने ममता सरकार पर मुकुल रॉय की छवि खराब करने का आरोप लगाया। तमिलनाडु के रामेश्वरम में नौसेना ने दस मछुआरों को रेस्क्यू किया। पश्चिम बंगाल के आसनसोल में कोरोना से जागरूकता के लिए लोगों ने सड़क पर पेंटिंग बनाई। तेलंगाना के नलगोंडा में बारिश के पानी में ऑटो के बह जाने से एक महिला की मौत हो गई। बंगाल के बारासात जिले में पुलिस ने लॉकडाउन के नियम तोड़ने पर कार्रवाई करते हुए एक सौ दो लोगों को गिरफ्तार किया। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जेसी मुर्मू ने पुंछ का दौरा किया। गुजरात कांग्रेस का कार्यकारी अध्यक्ष बनने के बाद हार्दिक पटेल वडोदरा के दौरे पर पहुंचे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए त्रिपुरा में सत्ताईस जुलाई से तीन दिन का लॉकडाउन रहेगा। जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले में कोरोना से जंग जीतने वाली अट्ठानवे साल की महिला पर अस्पताल के कर्मचारियों ने फूल बरसाए। जम्मू कश्मीर के बारामूला में सुरक्षा बल ने सर्च ऑपरेशन के दौरान कई हथियार बरामद किए। पंजाब के भटिंडा में एक नहर से मिले रॉकेट लॉन्चर को सुरक्षा बल के जवानों ने नाकाम कर दिया। अमेरिका के टेक्सास में तट से हन्ना तूफान टकराया। अमेरिका ने ऑनलाइन कोर्स के लिए विदेशी छात्रों के आने पर रोक लगा दी। अमेरिकी पुलिस की तरफ से चीनी सेना के एक महिला जासूस को गिरफ्तार किया गया, जो पिछले दो साल से अपनी पहचान छिपाकर एक लैब में काम कर रही थी। एल ए सी पर भारत के दबाव के बाद गलवान घाटी से चीन की सेना पीछे हट गई। दक्षिण चीन सागर पर अमेरिकी विदेश मंत्री ने ट्वीट कर चीन को दी चेतावनी। चीन के एक सरकारी परमाणु संस्थान में काम करने वाले नब्बे से ज्यादा वैज्ञानिकों ने इस्तीफा दे दिया। चीन ने चंगदू में अमेरिकी वाणिज्य दूतावास को बंद करने का आदेश देने के बाद वहां भारी संख्या में सुरक्षा बल को तैनात कर दिया। कोरोना के बढ़ते मामलों से नाराज लोगों ने इजराइल के प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू के आवास के बाहर प्रदर्शन किया। जर्मनी में एक विमान हादसे का शिकार होकर एक मकान पर गिर गया, जिससे तीन लोगों की मौत हो गई। उत्तर कोरिया के कैसोक शहर में कोरोना वायरस का पहला मरीज मिलने के बाद किम जोंग उन ने वहां लॉकडाउन लगा दिया। रेलवे ने चीन को झटका देते हुए घरेलू उत्पादों का इस्तेमाल बढ़ाने पर समीक्षा की। डी सी जी आई ने कोविड नाइनटीन एलिसा जांच किट इंपोर्ट करने वाली कंपनी का लाइसेंस रद्द कर दिया। गलवान घाटी के बाद अब चीन ने हिमाचल से लगी सीमा पर सड़क बनाने का काम तेज किया। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर आई सी सी जल्द करेगी फैसला। बड़े भाई को कोरोना होने पर सौरव गांगुली ने टेस्ट कराया तो उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई। इंग्लैंड के खिलाफ खेले जा रहे तीसरे टेस्ट में वेस्टइंडीज के गेंदबाज दो सौ टेस्ट विकेट का आंकड़ा छूते नजर आए। ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर उस्मान ख्वाजा एक बेटी के पिता बन गए। केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने दो हज़ार इक्कीस में होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स हरियाणा के पंचकुला में होने का ऐलान किया। कंगना के बाद ए आर रहमान ने भी फिल्म इंडस्ट्री के कुछ लोगों पर साजिश रचकर उन्हें काम नहीं दिए जाने का आरोप लगाया। सारा अली खान मुंबई में मास्क पहनकर साइकिल चलाती दिखी, जिन्हें लोग नहीं पहचान पाए। सोनाक्षी सिन्हा ने महाराष्ट्र पुलिस की मदद से सोशल मीडिया पर प्रताड़ना के खिलाफ मिशन जोश अभियान शुरू किया। दक्षिण भारत के स्टार पवन कल्याण पर बयान देने के बाद मुंबई में रामगोपाल वर्मा के दफ्तर पर हमला हुआ। ऋतिक रोशन ने सौ डांसर के खाते में पैसे ट्रांसफर कर उनकी मदद की। रणवीर आलिया की Gully Boy Busan International Film Festival में दिखाई जाएगी। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में चट्टान गिरने के बाद एक सड़क आठ दिन से बंद पड़ी है।